नभुस्कार सिच्छक सातियों मैं मनीश एप अंकजनाटे चैनल पर आपके सामने सीटेट के इंग्लिस सलेबस को लेकरके उपस्तित हुँ सबसे पहले लोग confusion रहते हैं कि English syllabus में आएगा क्या कई लोग comment करें फूशे भी सर English syllabus में क्या आएगा seated में तो मैं आपके सामने जो कि यहां पर आपके screen पर दिख रहा है जो English syllabus लेकर करके उपरस्ते हैं English में दो चीज़े रहें दो syllabus में हैं A part B part यह part में content है content जो होगा content में आपके पांच parts पढ़ने हैं एक इंप्रूब्मेंट आप sentence sentence incorrect रहेंगे जैसे आप दें इंटर्मिटर में तो syntax पढ़ा है same conditions हैं आप syntax के सारी नियम्स जो कि आएंगे तो improve sentence गलत रहेंगे उनको आप सही अरेंज करना है कुछ arrangement रहेंगे कुछ जो उसमें incorrect रहेंगे उनको correct करना पड़ेगा सही जगा पर तो यह रहेंगे spelling mistakes कुछ spellings जो की चर्चियर से लेक्टिनेंट हो गया kernel हो गया इन सब की meanings जो की गलत दी जाते spelling mistakes रहते हैं उसको आपको सही करना पड़ेगा यह रहेगा नंबर थर्ड बात है fill in the blanks कुछ words होते हैं जिसमें कुछ सब्द misspelled होते हैं उसको रिकतस्तान रख दिया जाता है और वहाँ पर आपको नए words जो की लिखने पड़ते हैं और फिर vocabulary reading comprehension passes आप unseen passage आपने पड़ाओगा intermediate में पड़ाओगा high school में पड़ाओगा और seated के आने ग्याम में भी आपको ग्याम देते देते अनबाव हो ही गए होंगे कि क्या जो की unseen पैसे किस तरह questions put up के जाते हैं दो पैसे तो मस्ट हैं दोपैसे आएंगे ही seated और दो पैसे को पाइसे में पहले क्या करें पैसे को रिप करेंगे बढ़ियां से उसको समझेंगे understanding करेंगे उसकी सबसे में ची थीम क्या है क्या कहना चालता है उसका में परपच गया है वह अपले डूड़ी यह कहना क्या जाता है क्योंकि एक पॉस्टन जरूर आएगा थीम वाट इस थीम आप इस पैसे जिसमीन्स या जो भी पैसे दिया उसके में थीम क्या है थीम कुछे बिखेंगे उसके बाद को संसे रहेगा उसमें उसके बाद को सुथा करेंगे उसमें है और सब्सक्राइब आपको पताए जाएंगे सिर्फ आप यहां पर ससके बारे में आज दिकिंगर ने next part में pedagogical issue, pedagogical issue में क्या है, जैसे आप किस method से पढ़ा है, inductive method से, directive method से, grammar code method है, इससे किस method से आप learning कराएंगे, किस method से आप उनको सिखाएंगे, और तमाम जो की सिच्छन मुद्दे जो हैं, वो इसमें जो कि pedagogical issue में जो की आएंगे, लर्निंग से लेकर के आपके जितने भी NCM के पाटिकरम से संबन्दिन जो इंग्लिस में कैसे क्या चीज़ है वो सब चीज़ आपको बताया जाएंगे और आज के लिए सिर्फ इतना ही आपके सामने जो की इंग्लिस सीटेट का जो की मॉडल इंग्लिस सीटेट का जो की आपके सामने जो की सेलेबस था और नेक्स वीडियो में आपको हम सब यह बड़ी बारिकियों से जो की बताया जाएगा बड़ी बारिकियों से जो की समझाया जाएगा और आपको हर चीज क्लियर करते हुए आगे तक ले जाएंगे that's all